आज देश के लोगों से पूछना चाहता हूं, केसरी या जुबा केसरी? सबसे पहले केसरी का मतलब बताऊंगा, फिर जुबा केसरी का मतलब बताऊंगा। केसरी एक अखबार हुआ करता था जो 1881 से दिन मंगलवार 4 जनवरी को पुणे से प्रकाशित होना शुरू किया और उस अखबार को प्रकाशित करने वाला कोई और नहीं, बाल गंगाधर तिलक थे। वो वही तिलक थे जिनके क्रांतिकारी लेख के वजह से देश आजाद हुआ। वो वही तिलक थे जो 1908 से लेके 1914 तक अपने अखबार के वजह से जेल में रहे और उस केसरी का मतलब बदल दिया गया और कर दिया गया बोलो जुबा केसरी। और वो इसलिए कर दिया गया क्योंकि गुटखा कंपनियों का प्रचार करना है। राज ठाकरे जी जो कहते हैं कि हम बहुत बड़े शेर हैं मुंबई के, और उसी मुंबई में बहरूपिया कलाकार जो है ना गुटखा का प्रचार करते हैं और बोलते हैं जुबा केसरी। वो इसलिए बोलते हैं कि जितना भी गुटखा खाएंगे जब थूक फेंका जाता है तो लगभग उसी कलर का होता है। जरा सोचिए, ये केसरी शब्द और केसरी रंग के साथ अपमान नहीं है तो और क्या है। आप एक बार गुटखा खा के थूक के देखिए कि उसका रंग कैसा होता है। और इससे ज्यादा अपमान जो है ना, केसरी शब्द जो सूर्य का रंग होता है, केसरी शब्द जो शौर्य का प्रतीक होता है, केसरी शब्द जो देश को आजादी दिलाया, उसके साथ इस प्रकार से अपमान किया जाता है। देखिए, यही है वो गुटखा छाप कलाकार जो साले मिलके भी गुटखा नहीं बेच पाते हैं। फिल्मों में फ्लॉप इसीलिए ये लोग हो गए हैं आज। आज ये महेश बाबू साउथ का इकलौता कलाकार है जो गुटखा का प्रचार करता है, बाकी कोई कलाकार नहीं प्रचार करता है। और इसका दुकान जो है अब बंद हो चुका है लगभग लगभग, इसी वजह से। पान बाहर खाइए, पान बाहर। ये अपने बीबी को पान बाहर खिलाता है क्या? ये अपने बच्चे को पान बाहर खिलाता है? ये अक्षय कुमार ये प्रचार कर रहा है गुटखा का और कहता है कि हम गुटखा का प्रचार अब नहीं करेंगे, लेकिन जो कर दिए हैं वो कर दिए हैं। और देश के लोग समझते हैं कहा कि अक्षय कुमार गुटखा का प्रचार से हाथ पीछे वापस खींच लिया। नहीं, ये अभी प्रचार करेगा और ये माफी मांगा है अंग्रेजी में, चूंकि इसको पता है देश के 99% को लोगों को अंग्रेजी नहीं आता है, जैसा हमको भी नहीं आता उतना ज्यादा, और इसलिए जो है अंग्रेजी में माफी मांगा है और लिखा है कहा कि प्रचार कंटिन्यू रहेगा, आगे से हम प्रचार नहीं करेंगे। आज जो पैसा आया है ना वो इंसानियत में खर्चा कर देंगे, लेकिन बताया नहीं है कि कितना पैसा लिया है। ये ये देखिए, ये अजय देवगन, इसका सकले सूरत गुटखा छाप है, देखिए। और इसके पाप का प्रायश्चित जो है कौन करेगा? इसके बच्चे पे बीत रहा है। इसका बच्चा सब, अब बच्चे के ऊपर बोल दूंगा तो बुरा लग जाएगा इसको। गुटखा छाप आ, कलाकार का गुटखा छाप बच्चा।
ओहो।